नमस्कार दोस्तों, मैं Santosh Kumar Maurya B N S goat farm से। दोस्तों, bakripalan में हरा चारा का बहुत ही महत्व है। बिना हरा चारा के तो आप bakripalan कर ही नहीं सकते हैं। अगर आप bakripalan बगैर हरा चारा के कर रहे हैं तो आपका फीड कास्ट बहुत ज़्यादा आता है। लेकिन अगर जब हम हरे चारे का व्यवस्था करते हैं सीजन बाय सीजन, और क्या हम जानते हैं कि हरा चारा के जितना भी फ़ायदा है तो क्या उसके नुकसान भी हैं? देखिए, जैसे कहा गया ना, एक सिक्के के दो पहलू, अगर किसी में अच्छाई है तो उसके अंदर कुछ न कुछ बुराइयां ज़रूर हैं। तो जैसे आज हम बात, जैसे आप लोगों ने थंबनेल में देखा होगा, और मैं बात कर रहा हूँ बरसीम घास का। ये ठंड के मौसम में खेतों में लगाया जाता है और ठंड के मौसम में तैयार होता है। जैसे कि इसको नवंबर के शुरू में बोया जाता है और दिसंबर तक ये तैयार हो जाता है और पूरा जनवरी, फरवरी, मार्च, अप्रैल तक भी इसको खिलाया जाता है। तो क्या इससे कितना फ़ायदा है, कितना नुकसान है? लेकिन हम फ़ायदे के बारे में बात नहीं करेंगे, हम बात करेंगे नुकसान के। क्योंकि bakripalan में ज़्यादातर नुकसान हमें होता है हर सीज़न में। जैसे कि आप देख पा रहे होंगे, थोड़ा नज़दीक से दिखाइए, ये देखिए, ये है बरसीम घास। चूँकि बरसीम घास तो मैंने भी लगाया हुआ है, थोड़ा और नज़दीक से आप देख लीजिए। बरसीम घास मैंने भी लगाया हुआ है, लेकिन थोड़ा मैं लेट, मैं दिसंबर फर्स्ट वीक में लगाया हूँ, तो अभी तैयार नहीं है। तो इसके लिए मुझे दूसरी जगह आना पड़ा जहाँ पर ये तैयार था। तो ये मैं थोड़ा सा आपको सैंपल दिखाने के लिए लेकर आया हूँ। और इसे बकरियाँ बहुत तेज़ी से खाती है। देखिए, इधर एक बकरा है, ले इधर एक बकरा, ये देखिए बहुत तेज़ी से इसको खाते हैं ये। अब जानते हैं इसको खिलाने के नुकसान क्या हैं। इसको खाने से बकरियों को गैस बनता है। इसको खिलाने से आपके बकरी के बच्चे हों या बकरा हो, उनके पेट में गैस बनता है। जब गैस बनता है फिर अब आप करेंगे क्या? जैसे मैंने शुरू में ही कहा था कि हर सिक्के के दो पहलू होते हैं, कहीं फ़ायदा है तो कहीं नुकसान है। हरा चारा, बरसीम घास, गाय हो, भैंस हो, बकरी हो, पशुपालन में बहुत बड़ा इसका महत्व है, बहुत बड़ा योगदान है, इसका बहुत बेनिफिट है। लेकिन इसको खिलाने से इनको गैस बनता है। अब उस गैस से छुटकारा पाएँ कैसे? देखिए, जैसे कि अगर मैंने बताया कि ठंड के मौसम में लगाया जाता है और मार्च अप्रैल तक खिलाया जाता है। अगर आप बरसीम घास खिला रहे हैं अपने बकरी को, अगर उसके पेट में गैस बन गया तो आपको घबराने का ज़रूरत नहीं है, आपके घर पर ही उसका इलाज है। आपको क्या करना है, खाने का तेल कोई सा भी, जैसे खाने के लिए हम सरसों का तेल इस्तेमाल करते हैं और मीठा तेल यानी जैसे बादाम का हो गया, सोया बीज का हो गया, ये सब तेल हम इस्तेमाल करते हैं। तो बकरी जैसे कि अब ये मुश्किल से 20-22 किलो की है लाइव वेट में ये, अगर इसके पेट में गैस बन गया तो एक किलो पर एक एम एल, आपकी बकरी जितना बॉडी वेट है उसके हिसाब से खाने का कोई भी तेल, मीठा हो चाहे मस्टर्ड ऑयल सरसों का हो, कोई भी तेल हो, खाने का तेल बॉडी वेट के हिसाब से एक अंदाज़ लगा करके पर बॉडी यानी पर एक किलो पर एक एम एल, अगर 20 किलो की है तो 20 एम एल उसको पिला दीजिए। उसको 15 से 20 मिनट के अंदर उसको राहत मिल जाएगा गैस से। अगर उसके बावजूद भी अगर उसको राहत नहीं मिलता है, आराम नहीं मिलता है, तो आप एक काम करें, दोबारा वही तेल लें और उसमें 10 से 15 एम एल तारपीन का तेल आता है, तारपीन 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 उसको बोला जाता है, उसका तेल आता है, वो आप ले उसको मिक्स करके दे दें, आपकी बकरी तो गैस से आराम मिल जाएगा, यानी उसको रिलीफ मिल जाएगा। तो दोस्तों बरसीम खिलाएं। बरसीम खिलाने से आपकी बकरियों का ग्रोथ बढ़िया है, लेकिन थोड़ा सावधानी बरतना पड़ेगा कि बकरियों को गैस हो जाता है। तो गैस से बचाने का हमने आपको उपाय बता दिया कि आप उसको कोई भी तेल पिलाएं, उससे ठीक होएगा, नहीं तो उसमें मीठा तारपीन का तेल डाल करके मिक्स करके आप पिला दें। जैसे कि एक चीज़ मैं बता दूं आपको, जैसे 20 एम एल आपने मस्टर्ड ऑयल लिया है तो उसमें 10 एम एल तारपीन का तेल डाल दें, सेम उसका आधा डाल करके आप पिलाएं, आपकी बकरियों को तुरंत आराम मिल जाएगा। तो दोस्तों वीडियो अच्छी लगी तो एक लाइक करना, चैनल पर नया चैनल को शेयर और सब्सक्राइब करना। वीडियो देखने के लिए धन्यवाद, नमस्कार।